सृष्टिकर्ता यीशु मेरे, युगों के प्रभु यीशु मेरे मेरे साथ मिलके सृष्टिकर्ता यीशु मेरे, ऊँची आवाज़ में युगों के प्रभु यीशु मेरे। ऊँचा है तेरा नाम, स्तुति पर विराजमान, संगा करने वाला राजाओं का राजा। आता हूँ तेरे चरणों में, पवित्र परमेश्वर तेरी आराधना करूँ, सामर्थी परमेश्वर तेरी वंदना करूँ, पवित्र परमेश्वर तेरी आराधना करूँ, सामर्थी
परमेश्वर तेरी वंदना
ना करूँ। मेरा तू दृढ़ कर शरण स्थान, मेरा तू आसरा, मेरी यीशुआ, मेरा तू दृढ़ गढ़ शरण दिल से, मेरा तू आसरा, मेरी चट्टान, आदर के योग्य है तू, स्तुति के योग्य है तू, तेरी ही महिमा मैं करूँ।
चट्टान, शरण
पवित्र परमेश्वर तेरी आराधना ऊँची आवाज़ में, जवान बच्चे ऊँची आवाज़ में आराधना करें।
करूँ, परमेश्वर पवित्र
परमेश्वर तेरी आराधना करूँ, सामर्थी परमेश्वर तेरी वंदना करूँ। तेरे ही राहों पर मुझे चला, तेरे ही मार्गों को मुझे दिखा, तेरे ही राहों पर मुझे चला, मैं तेरे ही मार्गों
को मुझे दिखा।
घोर अंधेरा हो और तराई भी हो, तू मेरे संग है सदा। पवित्र परमेश्वर तेरी आराधना करूँ, सामर्थी
परमेश्वर तेरी
वंदना करूँ, पवित्र
परमेश्वर
तेरी आराधना करूँ, सामर्थी परमेश्वर तेरी वंदना करूँ।
मेरा तू दृढ़ गढ़ मेरी चट्टान, मेरा तू आसरा मेरी ओ मेरा तू दृढ़ गढ़ शरण
चट्टान, स्थान,
मेरा तू आसरा मेरी चट्टान, आदर के योग्य है तू, स्तुति के योग्य है तू, तेरी ही महिमा मैं हर हाल में पवित्र
करूँ परमेश्वर
हालेलुया।
करूँ
सामर्थी रबा
वंदना करूँ
ओ पवित्र परमेश्वर तेरी आराधना सामर्थी परमेश्वर
करूँ तेरी वंदना करूँ।
आप कितने अच्छे हैं, आप कितने सच्चे हैं, हमें प्रार्थना हैं, उत्तर भी देते हमेशा। आप कितने अच्छे हैं, आप कितने सच्चे हैं, मेरी प्रार्थना सुनते हैं, उत्तर भी देते हमेशा। हेलो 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 जीसस, हमको आपसे बात करना। हेलो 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 जीसस, मुझे आपसे बात करना। आप कितने महान हैं, आप कितने बलवंत हैं, प्रार्थना सुनते हैं, आशीष भी देते हमेशा। आप कितने महान हैं, आप कितने बलवंत हैं, प्रार्थना सुनते हैं, आशीष भी देते हमेशा। हेलो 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 जीसस, मुझे आपसे बात करना। हेलो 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 जीसस, मुझे आपसे बात करना।
के नाम की स्तुति होने पाए। आज इस आराधना सभा में जब हम मिलकर यहाँ पर आए हैं, एक विषय मैं आपको सिखाना चाहता हूँ जो पिछले कुछ दिनों से पवित्र आत्मा मुझे सिखा रहा है, ना? जो पवित्र आत्मा मुझे सिखा रहा है उन बातों को मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। अनुग्रह ही से हमारा उद्धार हुआ है, है ना? अनुग्रह ही से हमारा उद्धार हुआ है। इस उद्धार को हमें क्या नहीं करना है? व्यर्थ गंवाना नहीं है। अनुग्रह से हमारा उद्धार हुआ है, इस उद्धार को क्या नहीं करना हमें? व्यर्थ नहीं गंवाना है।
जो पवित्र आत्मा हमें दिया गया है वह भी अनुग्रह ही से हमें दिया गया है। वह भी कैसे दिया गया है? अनुग्रह ही से दिया गया है। ये जो पवित्र आत्मा हमें दिया गया है, हम इस पवित्र आत्मा को चाहिए तो हम कह सकते हैं कि ये अनुग्रह का आत्मा है। कौन सा आत्मा है? अनुग्रह का आत्मा, the spirit of grace. पवित्र आत्मा को हम क्या भी बोल सकते हैं? अनुग्रह का आत्मा। अनुग्रह क्या होता है? हम जिसके लायक नहीं है, हम जिसके लायक नहीं है, वो कोई, वो बात कोई हमारे जीवन में जब कर देता है तो क्या बोलते हैं हम उसको? अनुग्रह। हम जिसके लायक नहीं है, हम अपनी ताकत से जो चीज इकट्ठा नहीं कर सकते, वो यदि कोई हमारे लिए करता है तो हम क्या कहते हैं? उसने हम पर अनुग्रह किया, अनुग्रह किया, अनमेरिटेड फेवर, अनमेरिटेड फेवर। हम जिसके लायक नहीं थे वो चीज हमारे हाथ में लाकर दे दी, हम क्या बोलते हैं? वो है अनुग्रह। तो पवित्र आत्मा जो मुझे और आपको दिया गया है वो भी कैसे दिया गया है? अनुग्रह के कारण हमें दिया गया है। यह जो अनुग्रह का आत्मा जो मेरे और आपके अंदर है, या तो हम इसका आदर कर सकते हैं या हम इसका अपमान कर सकते हैं। Either we can honor the spirit of grace that has been poured over us, or we can reject, we can insult the spirit of grace. पवित्र आत्मा जो मेरे और आपके जीवन में प्रभु ने अनुग्रह से दिया है, हम या तो उसका अपमान कर सकते हैं या हम उसका आदर कर सकते हैं। चुनाव हमारे ऊपर है, चुनाव हमारे ऊपर है। पौलुस ने बोला, जो अनुग्रह मुझ पर हुआ है मैंने उसको क्या नहीं किया, मैंने उसको व्यर्थ नहीं किया। उसके लिए मैंने परिश्रम किया, उसके लिए मैंने प्रयास किया। मैंने इस बात को समझा कि ये जो मुझे मिला है ये बेशकीमती है, मैं इसे क्या नहीं चाहता हूं, मैं इसे खोना नहीं चाहता। I don't want to miss it. मैं उसे खोना नहीं चाहता, मैं उसका सम्मान करना चाहता हूं। आज के सुबह मैं आपका ध्यान इब्रानियों की पत्री उसके दसवें अध्याय के अंदर मैं आपका ध्यान ले जाना चाहूंगा और उसका उन्नीस से लेकर उनचालीस तक के पदभाग एक लंबा टेक्स्ट है, लेकिन उसमें से कुछ बातों को मैं आपके बीच में रखना चाहूंगा ताकि हम समझ जाएं कि मेरे और आपके जीवन के अंदर परमेश्वर चाह रहा है कि जो अनुग्रह का आत्मा हमें प्रदान किया गया है, हमें उसका अपमान नहीं करना है। हालेलुया।
कैसे हम उसका अपमान कर सकते हैं, या दूसरे शब्दों में हम कैसे उसका सम्मान कर सकते हैं? How can we honour the spirit of grace? पहली बात 19वें पद में देखिए, इसलिए हे भाइयों, जब हमें यीशु के लहू के द्वारा उस नए और जीवते मार्ग से पवित्र स्थान में प्रवेश करने का हियाव हो गया है, जो उसने पर्दे अर्थात अपने शरीर में से होकर हमारे लिए अभिषेक किया है। पहली चीज जो मुझे और आपको समझना है कि एक ऐसे पवित्र स्थान में जहाँ पर हम अपने दम पर पहुँच नहीं सकते थे, उस पवित्र स्थान में हमें पहुँचाने के लिए यीशु मसीह ने अपने लहू के द्वारा एक नया और जीवता मार्ग हमारे लिए खोला है। Hallelujah. It's a new way, एक नया रास्ता है, एक जीवता रास्ता है जो किसने खोला? यीशु मसीह ने मेरे लिए और आपके लिए खोला है, ताकि उस मार्ग में से होकर हम कहाँ पहुँच सके? हम पवित्र स्थान में प्रवेश कर सके, प्रवेश कर सके। हम कई बार इसे पढ़कर आसानी से छोड़ देते हैं, लेकिन आप यदि पुराने नियम का अध्ययन करें और आप समझे कि पुराने नियम के भक्त लोगों की एक तड़प थी कि प्रभु हमें तेरी करीबी में आना है, हमें तेरे मुख को निहारना है, लेकिन उनके लिए बड़ा मुश्किल था, बड़ा कठिन था। और पुराने नियम की व्यवस्था के आधार पर याजक लोग डर के मारे कांपते हुए साल में एक बार उस अति पवित्र स्थान के अंदर प्रवेश करते थे, क्योंकि उन्हें भय था कि शायद हम जिंदा यहाँ से वापस लौटकर नहीं आ सके। हालेलुया। लेकिन यीशु मसीह के लहू के द्वारा मेरे लिए और आपके लिए एक नया और जीवता मार्ग परमेश्वर ने क्या कर दिया है? खोल के रखा है। हालेलुया। तो पहली चीज जो मुझे और आपको समझना है, in order to honour the spirit of grace, इस अनुग्रह की आत्मा को ऑनर करने के लिए, आदर करने के लिए हमें ये रियलाइज करना है कि ये जो रास्ता है वो वैसे ही नहीं खुला, यीशु मसीह के लहू के द्वारा हमारे लिए एक रास्ता खुला है। वो रास्ता कहाँ जाता है? पवित्र स्थान की ओर जाता है। हालेलुया। देखिए, इस प्रकाशन से निचला कोई भी प्रकाशन यदि आप पकड़ते हैं यीशु के पास में आने के लिए, आप पवित्र आत्मा का अपमान कर रहे हैं।
मैं पवित्र आत्मा का अपमान कर रहा हूं। यदि केवल चंगाई के लिए मैं यीशु के पास में आ रहा हूं, मैं पवित्र आत्मा का अपमान कर रहा हूं। केवल आर्थिक जरूरतों की पूर्तिकरण के लिए मैं प्रभु के पास में आ रहा हूं, मैं उस अनुग्रह के आत्मा का अपमान कर रहा हूं। क्योंकि जो रास्ता हमारे लिए खोला गया है वह इसलिए खोला गया है कि हम उस पवित्र स्थान में पवित्र परमेश्वर से मुलाकात करने के लिए हम प्रवेश कर सके। रास्ता खुला हुआ है, पर हम उस रास्ते में चलने को तैयार नहीं है। हम उस रास्ते में प्रवेश करने को तैयार नहीं हैं। क्या कर रहे हैं हम? अनुग्रह के आत्मा का हम अपमान कर रहे हैं, हम अपमान कर रहे हैं। पहले चीज जो मैं आप तक पहुंचाना चाहूंगा, we need to realise, हमें इस बात को समझना है कि एक पहुंच है, पवित्र स्थान के लिए एक पहुंच है, एक नया और जीवता मार्ग मेरे लिए और आपके लिए खोला गया है। कैसे खोला गया है? यीशु मसीह के लहू के द्वारा मेरे लिए और आपके लिए वो रास्ता खोला गया है। और यदि वो रास्ता खोला गया है तो इसीलिए खोला गया है कि हम उस रास्ते का इस्तेमाल करें, हम उस रास्ते का इस्तेमाल करें। जब हम उस रास्ते का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं पवित्र स्थान में जाने के लिए, हम क्या कर रहे हैं? अनुग्रह के आत्मा का हम अपमान कर रहे हैं। दूसरी बात उसके इक्कीसवें पद में लिखा है, और इसलिए कि हमारा ऐसा महान याजक है जो परमेश्वर के घर का अधिकारी है, अधिकारी है। दूसरी चीज जो मुझे और आपको समझना है, यीशु मसीह वो महायाजक है जो परमेश्वर के घर का अधिकारी है। हालेलुया। और वह हमारे लिए उसने क्या कर दिया है? रास्ते को खोल दिया है। मेरे लिए और आपके लिए उसने उस रास्ते को खोल दिया है। और वह कह रहा है, I am the high priest, मैं हूं महायाजक, मैं अधिकारी हूं। हालेलुया। तो जब यीशु मसीह महायाजक है जो मेरे लिए और आपके लिए मध्यस्थता कर रहा है, यीशु मसीह परमेश्वर के घर का अधिकारी है जो कह रहा है कि सारा अधिकार मेरे पास में है, मैं इस अधिकार को मैं तुम्हारे हाथों में देता हूं। और दे-, कहने के बाद यदि हम उस अधिकार का इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम क्या कर रहे हैं? हम अनुग्रह के आत्मा का अपमान कर रहे हैं, अपमान कर रहे हैं। परमेश्वर का आत्मा आज की सुबह मुझसे और आपसे व्यक्तिगत कहना चाहता है, पहले चीज हमें समझना है, the door has been open, रास्ता खुला हुआ है। कैसे खुला? किसने खोला? यीशु मसीह ने खोला। किसके लिए खोला? मेरे लिए और आपके लिए खोला। हालेलुया। दूसरा हमें समझना है, हमारा महायाजक कौन है? यीशु मसीह हमारा महायाजक है जो परमेश्वर के घर का कौन है? वह अधिकारी है।
वह अधिकारी है और उस अधिकार को उसने किसे दिया है? मेरे और आपके हाथों में दिया है। तो जब मैं और आप उस अधिकार का इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पर बीमारी चंगी होती है, वहाँ पर दुष्ट आत्मा निकलता है, वहाँ पर जिंदगियाँ बदलती है, लोगों की जिंदगियों के अंदर, परिवारों के अंदर प्रभु का प्रेम प्रकट होता है। लेकिन उस अधिकार को हमें इस्तेमाल में करना है, इस बात को समझते हुए कि महायाजक कौन है? यीशु मसीह है, जो मेरे लिए और आपके लिए मध्यस्थता कर रहा है। तीसरी बात, उसके बाईसवें पद से देखिए, तो आओ हम सच्चे मन और पूरे विश्वास के साथ और विवेक का दोष दूर करने के लिए हृदय पर छिड़काव लेकर और देह को शुद्ध जल से धुलवाकर परमेश्वर के समीप आए। प्रभु क्या बुला रहा है? To come closer to him. उसके करीब आने के लिए प्रभु का आत्मा हमें बुलाता है। अब यदि हम उसके करीब नहीं जा रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं? अनुग्रह के आत्मा का अपमान कर रहे हैं, अपमान कर रहे हैं। देखिए निर्गमन तैंतीसवें अध्याय के अंदर आप देखें तो मूसा और परमेश्वर के बीच की एक बातचीत का एक विस्तार आपको वहाँ पर मिलता है। मैं चाहूँगा एक क्षण आप उधर आए, निर्गमन उसका तैंतीसवां अध्याय। वहाँ पर परमेश्वर और मूसा के बीच की एक बातचीत का वर्णन है। बत्तीसवें अध्याय के अंदर हम देखते हैं लोग जब मूसा पहाड़ के ऊपर गया प्रभु से बातचीत करने के लिए, तो लोगों ने क्या कर दिया, उन्होंने एक सोने का बछड़ा बना लिया और कहने लगे कि मूसा तो अब चला गया, अब यही हमारा कौन होगा, परमेश्वर होगा। लेकिन प्रभु मूसा को वापस भेजता है, मूसा आता है, लोगों के ऊपर दंड आता है। ये सारी बातें आने के बाद में तैंतीसवें अध्याय में पुनः यहोवा और मूसा के बीच की बातचीत का वर्णन हम वहाँ देखते हैं। परमेश्वर मूसा से कहता है, मूसा एक काम करता हूँ मैं, ये जो लोग हैं ना जिनको मिस्र से मैं छुड़ा के लेके आया हूँ, तू एक काम कर, इनको लेकर उस देश को चला जा जिसके विषय में मैंने अब्राहम, इसहाक और याकूब से शपथ खाकर कहा था कि मैं उससे तुम्हारे वंश को दूँगा और मैं तेरे आगे आगे एक दूत को भेजूँगा और वो जाकर शत्रु राज्यों को क्या कर देगा, परास्त कर देगा, और वह देश जिसमें दूध और मधु की धारा बहती है वह तुमको दे दूँगा। क्या बोला परमेश्वर ने? मैं स्वर्गदूत को भेज दूँगा, स्वर्गदूत क्या करेगा, शत्रुओं को परास्त कर देगा, दूध और मधु के बहने वाले उस देश का अधिकारी भी मैं तुम्हें बना दूँगा, लेकिन मैं नहीं आऊँगा, मैं नहीं आऊँगा। कौन जाएगा? दूत आएगा। तो बिना परमेश्वर के आपको शत्रुओं के ऊपर जय मिल सकती है।
प्रभु को वहाँ पर जाने की जरूरत, स्वर्गदूत बोलेगा कर देगा। प्रतिज्ञा के देश में भी आप पहुँच सकते हैं, लेकिन सवाल यह है, is God there? क्या प्रभु वहाँ है या नहीं? चौथा पद में लिखा है, यह बुरा समाचार सुनकर लोग रोने लगे। मुझे लगा कि ये पीढ़ी तो आज की पीढ़ी से बहुत बेहतर है। आज तो अपन को मतलब ही नहीं कि प्रभु साथ में है या नहीं है। शत्रुओं के ऊपर जय हमें मिलना है और प्रतिज्ञा हमारे जीवन में पूरा होना है। दो चीज हो गई, बहुत है। बाकी किसको लेना देना प्रभु से, किसको लेना देना प्रभु से? मैं बीमार हूँ, मेरी बीमारी ठीक हो जानी चाहिए, बस। शादी नहीं हुई तो शादी हो जानी चाहिए, शादी हो गई तो बच्चे हो जाने चाहिए, बच्चे हो गए तो बच्चे पढ़ाई करने चाहिए, वो सेटल हो जाने चाहिए, बस ये हो गया। अब प्रभु हो या नहीं हो उससे किसको क्या लेना देना। अब देखिए यहाँ पे प्रभु मूसा से क्या कह रहा था, मैं दूत को भेज देता हूँ, शत्रुओं को भी परास्त कर देगा, तुमको प्रतिज्ञा के देश में भी पहुँचा देगा, लेकिन मैं नहीं आऊँगा, मैं नहीं आऊँगा। लोग कह रहे हैं बुरा समाचार है, ये बुरा समाचार है। आज की वर्तमान पीढ़ी की समस्या क्या है मालूम है? हम ये पहले दो में ही हमें लगता है कि सब कुछ हो गया, लेकिन प्रियो, शत्रुओं के ऊपर जीत से बढ़कर, आपके जीवन में प्रतिज्ञाओं के पूर्तिकरण से बढ़कर एक प्रकाशन है कि हमें यह समझना है, प्रभु यदि तू नहीं है तो मुझे शत्रुओं के ऊपर जय नहीं चाहिए, यदि तू नहीं है मुझे उस प्रतिज्ञा के देश में नहीं जाना। मूसा के अंदर वो प्रकाशन था। यहाँ देखिए, ये लोग बलवा करने वाले थे, लेकिन लोगों को भी समझ में आ गया मामला गड़बड़ है, मामला गड़बड़ है। वहाँ पे लोग रोने लगे, वे कह रहे कि ऐसे बुरा समाचार है, it's a bad news, ये बुरा समाचार है। प्रभु और उनके बीच की बातचीत होती है और हम आगे बढ़ेंगे। मूसा एक निर्णय लेता है। मूसा कहता है, मुझे मेरा तंबू छावनी के बाहर ले जाना है। इजरायली लोगों की छावनी के अंदर से मूसा निर्णय ले रहा है, I will take my tent outside, मेरा तंबू छावनी के बाहर जाएगा। हालेलुया। मूसा, तू तेरा तंबू क्यों छावनी के बाहर ले जा रहा है?
मूसा कहेगा, मुझे शत्रुओं की जय बात की बात है, प्रतिज्ञा के देश में पहुँचने का एपिसोड भी बात का है, मेरे प्रभु को मैं छोड़ नहीं सकता, मेरे प्रभु को मैं छोड़ नहीं सकता। उसके जीवन का ड्रीम वो था। वो कहता है कि मेरा तंबू मैं छावनी से उखाड़ूँगा, मैं बाहर ले जाऊँगा। प्रभु ने देखा ये तंबू को उखाड़ रहा है, छावनी के बाहर ले जा रहा है। परमेश्वर उस तंबू के अंदर उतरने लगा। वह परमेश्वर जो इज़राइलियों के बीच में निवास करना चाहता था, लेकिन वह परमेश्वर वहाँ पे निवास नहीं कर रहा, लेकिन मूसा के तंबू के अंदर जो छावनी के बाहर है वहाँ पर उतर आ रहा है, और उस तंबू का नाम हो गया मिलाप वाला तंबू। हालेलुया। प्रभु अपनी महिमा को वहाँ पर उतारता। मूसा से परमेश्वर आमने सामने एक भाई से बातचीत करता है, वैसे बातचीत करता, लेकिन मूसा के अंदर एक ललक थी, प्रभु मैं इससे तृप्त होने वाला नहीं हूँ, इससे भी कुछ गहरा मुझे चाहिए, इससे भी कुछ करीबी मुझे चाहिए। वह कहता प्रभु तेरे अनुग्रह की दृष्टि मुझ पर है, तो मैं तेरे मुख को देखना चाहता हूँ। I want to see you. प्रभु कह रहा है कि मूसा तू जिंदा नहीं रहेगा, मेरे मुख को देखकर तू जिंदा नहीं रह सकता। मूसा ने उस दिन एक निर्णय लिया होगा, जिंदा रह के करना क्या है, जिंदा रहकर करना क्या है, मुझे तो तेरा मुँह देखना है। Hallelujah, hallelujah. कई बार लोग कई प्रकार की बातें कहते कि मूसा कनान देश में क्यों नहीं जा पाया। मेरे को पवित्र आत्मा ने समझाया, मूसा का डेस्टिनेशन कनान नहीं था। मूसा को मालूम था कनान से भी बढ़कर कुछ है, कनान से भी बढ़कर कुछ है। जब एक पूरी पीढ़ी कनान में जाने के लिए खड़ी है, मूसा कह रहा है there is something greater than Canaan, इस प्रतिज्ञा से भी बढ़कर कुछ है और वो है मेरे परमेश्वर का मुख। प्रभु ने कहा मूसा तू जिंदा नहीं रहेगा। मूसा कहता कोई बात नहीं। हालेलुया, जीसस। परमेश्वर मूसा को कहता है एक काम करते हैं, एक काम करते, तूने मांगा तो है ना डिमांड, तूने बोला तो है ना, I will let my goodness, मेरी भलाई को मैं तेरे आगे से निकालूँगा, लेकिन तुझे मैं एक सुरक्षित स्थान में रखने जा रहा हूँ। एक चट्टान के अंदर, एक दरार के अंदर मैं तुझे बैठाने जा रहा हूँ। क्या तू बैठने के लिए तैयार है? प्रियो, परमेश्वर का आत्मा इन दिनों के अंदर चाह रहा है ऐसी पीढ़ी को जो अनुग्रह की आत्मा का सम्मान करने के लिए कहे, शत्रुओं के ऊपर जय से बढ़कर, प्रतिज्ञाओं के पूर्तिकरण से बढ़कर मेरे जीवन में मुझे उस प्रभु से मुलाकात को करना है।
चट्टान की दरार में बैठने के लिए वो तैयार हो गया। प्रभु ने कहा, मेरे हाथ से मैं तेरे चेहरे को छिपा के रखूँगा, तुझे कुछ दिखाई नहीं देगा, तुझे कुछ दिखाई नहीं होगा। क्या तू छिप कर बैठने के लिए तैयार है? क्या तू छिप कर बैठने के लिए तैयार है? मूसा अकेला, कोई उसके साथ में नहीं। मूसा अकेला उस दरार के अंदर बैठा हुआ है। परमेश्वर का हाथ उस दरार में मूसा के चेहरे को छिपाता है और हम देखते हैं परमेश्वर वहाँ से मूसा के सामने से निकलता है और मूसा परमेश्वर के पीठ को देख पाता है। Hallelujah, hallelujah. प्रभु की पीठ को देखा हुआ मूसा फिर वो कनान के बारे में बात नहीं कर रहा है, फिर उसको दूध और मधु के देश की टेंशन नहीं है। वो कह रहा कि नहीं नहीं, ये सब जाने दो, इनको जाने दो, वो लड़का यहोशू है ना, वो लेके चला जाएगा, मैं तो पहाड़ पे तेरे साथ में रहना है मुझे तो। हालेलुया। स्वर्ग ने अनुमति नहीं दी किसी को मूसा के शरीर को दफनाने के लिए भी। हालेलुया। क्योंकि उसने एक चुनाव किया, मेरी छावनी को तंबू से बाहर मैं ले जाऊँगा। हालेलुया। 2000 साल पहले प्रभु यीशु मसीह ने भी क्या किया? अपने तंबू को छावनी से बाहर, हालेलुया, यरूशलेम से बाहर क्रूस पर वो अकेला लटक गया। क्यों? ताकि मेरे लिए और आपके लिए एक नया और जीवता मार्ग वो खोल देवे, जो उसके लहू के द्वारा मेरे लिए और आपके लिए खोला गया। वो हमारा महायाजक बन गया ताकि हम परमेश्वर के निकट आ सके। जीसस। आज के सुबह प्रभु की आत्मा में मैं कहना चाहूँगा, अन्य सारी बातों से बढ़कर परमेश्वर का आत्मा इन दिनों में कलीसिया में ढूंढ रहा है। कौन है जो कहेगा प्रभु मुझे आपको देखना। बाकी सब बातें सेकेंडरी है, बाकी सारी बातें बात की है। मेरा परिवार, मेरे बच्चे, मेरा घर, ये सब बात की बातें हैं, मुझे तुझे देखना है। एलिया के अंदर वो लक्ष्य था, मूसा के अंदर वो लक्ष्य था। जीसस। बगैर समझौते की एक जिंदगी इन दोनों ने बिताई। जब यीशु मसीह संसार में आया और उस पहाड़ के ऊपर जब यीशु अपने तीन चेलों को लेकर गया, दो लोग वहाँ पर उतर आए। कौन उतरा? एक तरफ मूसा उतर आया, एक तरफ एलिया उतर आया। मानो प्रभु कह रहा है, you had decided, तेरे अंदर इच्छा थी ना, तू मुझे देखना चाहता है, समय सीमा से बाहर ले जाकर मृत्यु के बंधन से तुझे बाहर निकालकर मैं तुझे वह दर्शन को दिखाना चाहता हूँ।
मुझे सुनने वाले प्रियो, परमेश्वर का आत्मा इन दिनों में व्यक्तिगत रीति से मुझे और आपको बुला रहा है एक कीमत अदा करके उसकी करीबी में आने के लिए। यदि मैं और आप तैयार हो जाए, कुछ गहरी मुलाकातों को, कुछ गहरे प्रकाशनों को पवित्र आत्मा हमारे हाथों में देना चाहता है। जीसस। कई बार हम सवाल उठाते हैं, प्रभु ये सब मेरे जीवन में क्यों हो रहा है, परिवार में समस्या क्यों हो रही है, बच्चों के जीवन में समस्या क्यों हो रही है। मैं आपसे कहना चाहूँगा, परमेश्वर आपको एक दरार के अंदर बैठाना चाहता है। परमेश्वर कह रहा है, मुझे तुझसे व्यक्तिगत बातचीत करनी है। आपके जीवन की निराशाओं के बीच में आपसे मैं सलाह करूँ, आप प्रभु को ढूंढना आरंभ करें, आप प्रभु के मुख को तलाशना आरंभ करें। आपके अंदर एक चाहत है, प्रभु मुझे अन्य सारी बातों से बढ़ के मुझे आपकी करीबी में आना है। जीसस। इब्रानियों की पत्री के अंदर हमने देखा, उसके दसवें अध्याय के अंदर वहाँ लिखा है कि सच्चे मन और पूरे विश्वास के साथ में, सच्चे मन के साथ में, पूरे विश्वास के साथ में, विवेक का दोष दूर करने के लिए हृदय पर छिड़काव लेकर और देह को शुद्ध जल से धुलवाकर परमेश्वर के समीप आओ। एक अलगाई को हम वहाँ पर देख पाते हैं। इस्राएलियों के जीवन में जब उन्होंने इस बात को सुना कि प्रभु हमारे साथ नहीं आएगा, उन्होंने एक निर्णय लिया और वो निर्णय था, उन्होंने कहा कि हमारे वे सारे आभूषण जिसके द्वारा हमने क्या बनाया था, सोने का बछड़ा बनाया था, वो आभूषण हमें नहीं चाहिए। हालेलुया। पवित्र आत्मा वहाँ पर क्या कहना चाह रहा है? वे सारी बातें जिसके द्वारा तुमने मुझे ठुकराकर अन्य देवी और देवताओं को बनाया, तुम्हें उसको भी क्या करना है? ठुकराना है। हालेलुया। देखिए, इज़राइलियों ने जब मिलाप वाले तंबू के लिए जब अलग-अलग बातों को बनाया, तो हम देखते हैं कि उनके पास के आभूषणों को उन्होंने क्या किया, उन बातों के लिए इस्तेमाल में लिया। जो सोना और चांदी उनके पास में था, वो सोना और चांदी कहाँ पर आ गया? परमेश्वर के भवन के अंदर उपकरणों को बनाने के लिए स्वर्ग ने उसे इस्तेमाल में करना चाहा था। लेकिन क्या हो रहा आप देखिए, जब पहाड़ के ऊपर मूसा गया, लोगों ने उन्हीं आभूषणों से क्या बना दिया? एक सोने का बछड़ा बना दिया। हालेलुया। कौन से आभूषण थे वे? मिस्रियों से जो मांग के लेके आए थे, मिस्रियों से जो मांग के लेके आए थे, उन आभूषणों से उन्होंने सोने का बछड़ा बना दिया।
स्वर्ग क्या कह रहा है? ये जो तुम्हें दिया था ना, वो किसके लिए था? मेरे राज्य के लिए था। लेकिन तुमने क्या किया? अपनी इच्छा के पूर्तिकरण के लिए अपने इरादे से कुछ बातों को तुमने बनाया। इसीलिए वहाँ पर लिखा है, उन्होंने वहाँ पर क्या कर दिए? गहने उतार दिए। लेकिन बाद में आप पढ़ोगे, वही गहने कहाँ पर काम में आ गए? परमेश्वर के तंबू के अंदर कई पात्रों को बनाने के लिए उन बातों का इस्तेमाल में लिया गया। प्रियो, कहने का तात्पर्य आज की सुबह मेरा और आप, मेरा आपसे यही है, हमारे जीवन में परमेश्वर चाहता है एक अलगाई, हमारी सोच में एक अलगाई, हमारे विचारों के अंदर एक अलगाई, हमारे अंदर एक मन होना है, मेरे प्रभु के लिए मुझे अलग रहना है। एक अलग पहचान हमारी बनना जरूरी है। मूसा से प्रभु कहता है, मूसा तू जिस स्थान में खड़ा है वो पवित्र स्थान है, तेरे पैरों की जूतियों को तू उतार दे। हालेलुया। अर्थ क्या है? मूसा तू जिस पे भरोसा करके चल के आ रहा था ना, उन बातों को हटा दे। यहाँ पर मैं और तेरे बीच में एक व्यक्तिगत मुलाकात को होना है। हालेलुया। प्रियो, पवित्र आत्मा आज की सुबह व्यक्तिगत बातचीत करना चाहता है। पवित्र आत्मा चाह रहा है एक अलगाव के लिए, एक पवित्रता के लिए वह मुझे और आपको बुलाना चाहता है। एक ऐसी पवित्रता जो केवल बाहरी नहीं, लेकिन हमारे अंदर से आना है, हमारे अंदर से आना है। हालेलुया। नए नियम की पवित्रता का पैमाना क्या है मालूम है? आपके अंदर से बात है। पुराने नियम में था कि एक व्यक्ति किसी स्त्री के साथ व्यभिचार करते हुए पकड़ा जाए तो उसे पत्थर बहा करके मारना है। नए नियम का पैमाना क्या है? नए नियम का पैमाना क्या है? आपने किसी स्त्री को गलत नजरों से देखा तो वो किसके बराबर हो गया? बोलिए ना। तो कितने व्यभिचारी यहाँ बैठे हैं? मैं तो हूँ, आपकी बात नहीं मालूम मुझे। कितने व्यभिचारी यहाँ बैठे हैं? नहीं है कोई व्यभिचारी, कोई नहीं व्यभिचारी, सब पवित्र है। कितनी बार, कितनी बार मुझसे और आपसे ये हुआ है। मैं वापस कह रहा, मुझे आपकी बात नहीं मालूम, लेकिन मुझसे तो हुआ है। स्वर्ग क्या कह रहा है? तो व्यभिचारी है। मैं अगर मेरे भाई को मूर्ख कह रहा हूँ तो वो किसके बराबर है? मैं हत्यारा हूँ। कितने हत्यारे बैठे हुए हैं? हमने लड़ाई नहीं की, हमने गुस्सा नहीं बोल क्या? यीशु मसीह ने कहा तू हत्यारा, you are a murderer, you are adulterer, तू तो व्यभिचारी है, तू तो हत्यारा है।
कौन सी अलगाई की बात हो रही है? हमारे अंदर से एक बदलाव आना है। हम अपने दम पे नहीं कर सकते प्रियो, हम अपने दम पर नहीं कर सकते। हम सब कमजोर पात्र हैं, हमारे मुँह से निकल जाता है, गलत विचार हमारे मन में आ जाते हैं, लेकिन स्वर्ग कह रहा है यीशु मसीह के लहू के द्वारा एक नया और जीवता मार्ग तुम्हारे लिए खोला गया है। That's what grace is. वह है अनुग्रह, वह है अनुग्रह। यीशु मसीह हमारा महायाजक है जो पिता के दाहिनी ओर बैठकर वो मध्यस्थता कर रहा है। मेरा बेटा है, मेरी बेटी है, क्षमा कर दे, क्षमा कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे। स्वर्ग कह रहा है, बार बार स्वर्ग कह रहा है। जीसस, प्रभु के निकट हमें आना है, प्रभु की करीबी में हमें आना है। कैसे में आना है? विश्वास के साथ में, समर्पण के साथ में। परमेश्वर में अपनी करीबी में बुलाता है। चौथी बात, उसके तेईसवें पद में देखिए, आओ हम अपनी आशा के अंगीकार को दृढ़ता से थामे रहे, क्योंकि जिसने प्रतिज्ञा की है वह सच्चा है। किसको थामना है? आशा के अंगीकार को, the confession of our faith. हमारी आशा के अंगीकार को हमें थामे रखना है, क्योंकि जिसने प्रतिज्ञा की है वह सच्चा परमेश्वर है। हालेलुया। जिसने प्रतिज्ञा की है वह सच्चा परमेश्वर है। यहेजकेल से प्रभु का आत्मा कहता है, यहेजकेल, वे तुझसे लड़ाई करेंगे। किससे बोल रहा है? यहेजकेल से बोल रहा है, इजराइलियों के बारे में। वे तुझसे लड़ाई करेंगे, लेकिन वे तुझ पर प्रबल नहीं होंगे। लड़ेंगे तो सही, पर क्या नहीं होंगे? प्रबल नहीं होंगे, क्योंकि मैं तुम्हारे बीच में हूँ। हालेलुया। कितने लोग समझ पा रहे हैं? आपके जीवन में समस्याएँ आएगी, आपके जीवन में परेशानी आएगी, क्लेश आएगा, लेकिन प्रभु का आत्मा कहता है वे तुझ पर प्रबल नहीं हो पाएँगे, क्योंकि आपका परमेश्वर आपके साथ में है, आपका परमेश्वर आपके बीच में है। वो आपके जीवन के अंदर वो देख रहा है, मेरा बेटा, मेरी बेटी कब तक खड़ा रह पाएगा। ऐसी कोई परीक्षा को वो हमारे जीवन में आने की अनुमति नहीं देगा जो हमारी सहन सीमा के बाहर है। हालेलुया। चेले आंधी तूफान के अंदर थे, उन्हें लगा कि सब कुछ खत्म हो जाएगा, लेकिन चौथे पहर में उस पानी के ऊपर, लहरों के ऊपर चलता हुआ यीशु मसीह उनके पास में उतर आया।
मैं आपसे कहना चाहूँगा, जब आपको लगेगा अब मुझसे नहीं हो पा रहा, मैं थक गया, मैं डूब जाऊँगा, अब मैं खत्म हो जाऊँगा, उस समय आपका परमेश्वर आपके लिए उतर आएगा, क्योंकि उसने वायदा किया है, शत्रु आप पर प्रबल नहीं हो सकता। आपके खिलाफ आएगा, खिलाफ आएगा। चालीस दिन तक इजराइलियों को डराकर पलिश्तियों ने रखा, लेकिन इकतालीसवां दिन प्रभु ने वहाँ पे दाऊद को खड़ा कर दिया। हालेलुया। यरीहो हमेशा हमें रोक नहीं पाएगा, लाल सागर हमेशा हमें रोक नहीं पाएगा, यर्दन हमें रोक नहीं पाएगा, क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारे संग है। हालेलुया। ये बातें क्यों आती है? ताकि आप इस बात को समझे कि हमारे बल से, हमारी बुद्धि से हम जीत नहीं हासिल कर पा रहे। हमारा परमेश्वर हमारे साथ में होने के कारण ही हम जय पा पा रहे हैं। वह है अनुग्रह, वह है अनुग्रह। हालेलुया। जिसने प्रतिज्ञा की वह सच्चा है। विश्वास के अंगीकार को हमें क्या करना है? थामे रखना है। चौबीस और पच्चीसवां पद है। और प्रेम और भले कामों में उकसाने के लिए हम एक दूसरे की चिंता किया करें और एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना न छोड़े, जैसे कि कितनों की रीति है, पर एक दूसरे को समझाते रहे। और ज्यों-ज्यों उस दिन को निकट आते देखो, त्यों-त्यों और भी अधिक यही किया करो। हम सीख रहे हैं how we can honour the spirit of grace. अनुग्रह की आत्मा का आदर हम कैसे कर सकते हैं। पहली चीज हमें समझना है कि एक रास्ता हमारे लिए खुला है। दूसरा हमें समझना है कि यीशु मसीह हमारा महायाजक है। तीसरा हमें समझना है कि हमें प्रभु की करीबी में आना है। We need to draw near to God. चौथी बात, हमें जो वायदे हैं उन वायदों को पकड़ना है, क्योंकि वायदा करने वाला सच्चा है। पांचवी बात, by coming together, by fellowshipping, जब हम संगति में आते हैं हम किसका आदर कर रहे हैं? अनुग्रह के आत्मा का आदर कर रहे हैं। हालेलुया। हर बार जब आप संगति में आते हैं, परिवार के रूप में जब आप पारिवारिक प्रार्थना में जुड़ते हैं, जब आप कलीसियाई रूप में कलीसिया की प्रार्थना सभाओं में आप आते हैं, you are honouring the spirit of grace. आप अनुग्रह के आत्मा का क्या कर रहे हैं? आदर कर रहे हैं, आदर कर रहे हैं। उसका उल्टा, यदि हम प्रार्थना में नहीं आएँगे तो हम क्या कर रहे हैं? हम क्या कर रहे हैं? हम अपमान कर रहे हैं। देखिए, आप मीटिंग में मान लीजिए आज नहीं आए या मेरे से कोई बात हो गई, आपने चार हफ्ते तक मीटिंग में नहीं आए, किसका अनादर किया हमने?
मेरा अनादर हुआ या पवित्र आत्मा का अनादर हुआ? वह अनुग्रह का आत्मा, हम जिसके लायक नहीं थे, हम तो कीचड़ में पड़े हुए लोग थे, प्रभु ने हम पर दया की और दया करके हमें क्या बुलाया? हमें बेटा बना दिया, बेटी बना दिया। और बेटा और बेटी जहाँ होना चाहिए हम वहाँ नहीं है, हम बाहर घूम रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं? अनुग्रह की आत्मा का हम अपमान कर रहे हैं, अपमान कर रहे हैं। कान खोलकर सुनिए, यदि हम मीटिंग्स में नहीं आते हैं, यदि हम संगति में नहीं आते हैं, आप मेरा अनादर नहीं कर रहे हैं, मेरा अनादर नहीं कर रहे, प्रभु ने मुझे तो सिखा दिया, इसलिए मैं आजकल बोलता ही नहीं हूँ, क्योंकि प्रभु कह रहा है यार ये तेरे मेरे बात नहीं, ये मेरी और तेरी की बात है। शमूएल रो रहा था, प्रभु शाऊल ने ठुकरा दिया। प्रभु कह रहा है यार तू क्यों रो रहा है, तू क्यों रो रहा है? उन्होंने तुझे नहीं ठुकराया, उन्होंने मुझे ठुकराया है, उन्होंने मुझे ठुकराया है। प्रभु ने क्या बोला? तू उठ, अभिषेक की कुप्पी ले, अगले के ऊपर डाल दे। वो जंगल में होगा कोई बात नहीं, तू डाल दे, तू डाल दे। अड़तीस साल लगे, अड़तीस साल लगे वो प्रकट होने में। शाऊल ही कुर्सी संभाल रहा था अड़तीस साल तक। जिसके ऊपर तेल का अभिषेक गिरा वो जंगलों में था, लेकिन स्वर्ग देख रहा था। हालेलुया, हालेलुया। शाऊल के ऊपर दुष्टात्मा आ रहा है, लेकिन ये दुष्टात्मा उतरना है तो कौन आना पड़ेगा? दाऊद आना पड़ेगा। उसके पास में कुर्सी नहीं है, राजपथ नहीं है, लेकिन अभिषेक है, अभिषेक है। वो अभिषेक में भराव कराता, शाऊल का दुष्टात्मा उतर जाता, वापस दाऊद चला जाता, दाऊद चला जाता। कहने का तात्पर्य प्रियो मेरा यह है, हमें इन दिनों में समझना है, कुछ बातें महत्वपूर्ण हैं, कुछ बातें महत्वपूर्ण हैं। परिवार में प्रार्थना की वेदी को निर्मित करना महत्वपूर्ण है प्रियो, मैं हाथ जोड़ रहा हूँ, महत्वपूर्ण है। कलीसियाई प्रार्थना में अनिवार्य रीति से आना महत्वपूर्ण है। It's important, मजाक नहीं है प्रियो, मजाक नहीं है। हमारी पीढ़ियों के लिए हमें श्राप नहीं इकट्ठा करना है, हमारी पीढ़ियाँ आशीषित होना है। प्रभु की संगति को हल्के में नहीं लेना है, परमेश्वर की उपस्थिति को महत्वपूर्ण हमें समझना है। कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं, लेकिन हमारे अंदर एक इच्छा होनी चाहिए, मुझे तो जाना है, मूसा ने किसी का वेट नहीं किया, कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है। मूसा ने बोला मैं तो अपना तंबू उखाड़ूँगा, छावनी के बाहर जाऊँगा, मैं मैं छावनी के बाहर जाऊँगा। उस मूसा को प्रभु ने चट्टान की दरार में बैठाया, उस मूसा को परमेश्वर ने वो अवसर प्रदान किया। मुझे सुनने वाले प्रियो, पवित्र आत्मा आज की सुबह कह रहा है, we need to सी, हमें समझना है, फेलोशिपिंग, संगति महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण है, मुलाकातें महत्वपूर्ण है, बातचीत महत्वपूर्ण है, एक दूसरे के लिए प्रार्थना करना महत्वपूर्ण है, एक दूसरे को प्रोत्साहित करना महत्वपूर्ण है। प्रियो, पवित्र आत्मा चाहता है कि मैं और आप एक दूसरे को प्रोत्साहित करने वाले लोग होना चाहिए। टांग खींचना बड़ा आसान है, बुराई करना और भी आसान है, कोई टेंशन नहीं। सुबह से शाम तक बैठकर अपन इधर उधर की नुक्ताचीनी अपन कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, वहाँ पर पवित्र आत्मा कार्य नहीं कर रहा है, वहाँ पर अनजाने में हम दुष्ट आत्मा को आमंत्रित कर रहे हैं, रेड कारपेट welcome दे रहे हैं और हम कह रहे हैं कि तू आजा आजा। जहाँ पर हमने बुराई की, ध्यान देना, पवित्र आत्मा वहाँ से गायब हो जाता है। फिर पवित्र आत्मा कार्य नहीं कर रहा है, वहाँ पे दुष्ट आत्मा कार्य कर रहा है, क्योंकि पवित्र आत्मा कंडेमनेशन की आत्मा नहीं है, पवित्र आत्मा दोषारोपण की आत्मा नहीं है, पवित्र आत्मा क्षमा की आत्मा है, पवित्र आत्मा अनुग्रह की आत्मा है। तो पवित्र आत्मा जब एक व्यक्ति में कार्य करता है तो उसका चिन्ह क्या है? वो व्यक्ति बुराई कर ही नहीं सकता। अगर मानो बुराई उसके मुँह से निकल गई तो रात को सोने से पहले वो पश्चाताप करेगा, प्रभु मुझसे गलती हो गई, गलती हो गई। ऐसे लोगों को प्रभु ढूंढ रहा है। बाकी भीड़ भीड़ वाला तो एपिसोड ही खत्म हो गया है ना, वो तो टाइम ही चला गया। अभी भी कई बार लोगों को समझ में नहीं आता, अभी भी अपन लगता है कि जागृति का मतलब भीड़। प्रभु कह रहा वो एपिसोड तो मैंने कहीं से कब से खत्म कर दिया था। पूरी भीड़ थी, लेकिन केवल एक मूसा के अंदर प्रकाशन था, मुझे देखना है। प्रभु ने कहा तेरे को दिखा दूँगा, तेरे को मैं दिखा दूँगा, तेरा मिनिस्ट्री वो ये लोग जाना नहीं जाना वो सब दूसरों से पहुँचा दूँगा, पर तुझे मैं दिखा दूँगा। हालेलुया। मुझे सुनने वाले प्रियो, चौबीस और पच्चीस के आधार पर मैं कहना चाहूँगा, प्रेम में, भले कामों में एक दूसरे की चिंता किए करें, एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना न छोड़े, जैसा कि कितनों की रीति है, पर एक दूसरे को समझाते रहो, समझाते रहो, प्रभु के प्रेम में बढ़ने के लिए, प्रभु की क्षमा को पहचानने के लिए, पवित्रता में बढ़ने के लिए हमें एक दूसरे को समझाना है। प्रार्थना के लिए प्रभु ने अपन को स्थान दिया है, समय निकाले, प्रार्थना में आए, बैठे, प्रभु की उपस्थिति को पहचाने। व्यक्तिगत प्रार्थना के लिए समय निकाले, परिवार से प्रार्थना के लिए समय निकाले। परमेश्वर ने सब बातें हमें दी है।
जीसस। तीन बातें और बोलकर मैं बंद करूँगा, अब बाकी पढ़ना। 26 से लेकर 31 तक के पदभागों को यदि आप देखें, वहाँ लिखा है कि सच्चाई की पहचान प्राप्त करने के बाद यदि हम जानबूझकर पाप करते रहे तो पापों के लिए फिर कोई बलिदान बाकी नहीं है। By deliberately sinning we dishonour God. हम जानबूझकर पाप करने के द्वारा हम क्या कर सकते हैं? हम क्या कर सकते हैं? हम अनुग्रह के आत्मा का अपमान कर सकते हैं, अपमान कर सकते हैं। कौन कर रहा है जानबूझकर पाप? वह नहीं जिसने यीशु को नहीं जाना, ये उसकी बात नहीं हो रही है। जिसने यीशु को जीवन दिया, जिसने यीशु को उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार किया, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। जानबूझकर पाप करना। आपको मालूम है कि गुस्सा नहीं करना है, लेकिन फिर भी आप गुस्सा कर रहे हैं, इट्स सिन। आपको मालूम है कि बुराई नहीं करना है, फिर भी बुराई कर रहे हैं, वो पाप है, वो पाप है। हमें मालूम है कि गलत चीजें हमें नहीं देखना है, फिर भी हम मोबाइल में बैठ के देख रहे हैं, हम टीवी में देख रहे हैं, इट्स सिन, पाप है वो। कैसे प्रभु काम करेगा? He is a holy God. हमारे मोबाइल में फिल्मी गाने चल रहे हैं, दिन भर बैठ के हम फिल्में देख रहे हैं, कहाँ से प्रभु काम करेगा? कहाँ से प्रभु काम करेगा? मैं आपसे सलाह देना चाहूँगा, हाथ जोड़कर मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, हमारे मुख से किसी की बुराई नहीं निकलना है। एक निर्णय बोल के जाए, मुझे सुनना पसंद नहीं है, I don't want to hear, मुझे किसी की बुराई सुनना पसंद नहीं है, मैं नहीं चाहता हूँ सुनना। आपसे मैं गुजारिश करता हूँ, मत कीजिए, इधर उधर की बातों में मत उलझिए। ज्यादा समय हमारे पास में नहीं है, अगला दिन हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा किसको मालूम, किसको मालूम। एक दूसरे को सहायता करने के लिए, एक दूसरे को प्रोत्साहित करने के लिए, एक दूसरे को क्षमा करने के लिए हम समयों को निकालें। समय से पहले किसी बात को जांचना नहीं है, वो प्रभु जाँच लेगा, वो प्रभु जाँच लेगा। वो काम हमें नहीं दिया गया है, जो काम हमें नहीं दिया गया है उस काम में हमें उलझना नहीं है, वो काम पवित्र आत्मा का है। God will do that. वहाँ देखिए, दंड का एक भयानक बाट जो होना और आग का ज्वलन बाकी है जो विरोधियों को क्या कर देगा, भस्म कर देगा। जब मूसा की व्यवस्था का न मानने वाला दो या तीन जनों की गवाही पर बिना दया के मार डाला जाता है, तो सोच लो कि वह कितने और भी भारी दंड के योग्य ठहरेगा जिसने परमेश्वर के पुत्र को पांवों से रौंदा और वाचा के लहू को जिसके द्वारा वह पवित्र ठहराया गया था अपवित्र जाना है और अनुग्रह के आत्मा का अपमान किया है। प्रियो, भयानक बात है ये, ये भयानक बात है। वह लिखा है कि हम उसे जानते जिसने का पलटा लेना मेरा काम है, मैं ही बदला दूँगा। और फिर यह कि प्रभु अपने लोगों का न्याय करेगा। बाहर की बात दूर की है, जजमेंट यहाँ पर चालू होगा। अपने लोगों का न्याय करूँगा। जीवते परमेश्वर के हाथों में पड़ना कैसी बात है? भयानक बात है, भयानक बात है। अगर मैं गड्ढा दूसरों के लिए खोदूँगा, परमेश्वर उस गड्ढे में पहले हमको गिरा देगा। अगर मैं पास्टर हूँ, मैं दूसरों के लिए गड्ढा खोद रहा हूँ, तो पहले मैं ही उस गड्ढे में गिरूँगा। स्वर्ग कह रहा है कि जिसको ज्यादा दिया गया उसको मार ज्यादा पड़ेगी, जिसको ज्यादा दिया गया उसको मार ज्यादा पड़ेगी। अनुग्रह का आत्मा है प्रियो, उसने अनुग्रह किया है, उसने अनुग्रह किया है। उसे मालूम है हम कमजोर पात्र है, हम पर दया किया है और कह रहा है कि मैंने रास्ते को खोला है, उस रास्ते से तुमको अंदर घुसना है। क्यों घुसना है? पवित्र परमेश्वर की करीबी में आने के लिए। उस पवित्र परमेश्वर की करीबी में बुराई नहीं है। इधर उधर की कोई बातों को लेकर वो आपको नहीं बुलाता है। It's not calling you. वो आपसे नहीं पूछ रहा संतोष किसने साथ क्या हुआ, क्या उसको जरूरत ही नहीं है ना। वो डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकता है। वो तो मुझसे मेरी बात पूछेगा। देखिए, जब प्रभु मुझसे बात करेगा, he will be more concerned about me. वो मेरे से मेरे बारे में बात करेगा। संतोष, तेरा प्रार्थना जीवन कैसा है? मैं बोलूँगा अरे चर्च के अंदर कोई प्रार्थना ही नहीं कर रहा है। प्रभु कह रहा वो सब बात की बात है, मैं तुझसे बात कर रहा हूँ। तेरा प्रार्थना जीवन कैसा है? तू कितने समय वचन लेके बैठा है? कोई भी वचन नहीं पढ़ता सर, सब अखबार पढ़ते रहे। प्रभु मैं वो नहीं पूछ रहा हूँ ना, मैं तेरे से पूछ रहा हूँ, मैं तुझसे पूछ रहा हूँ, क्या तू वचन पढ़ रहा है? क्या तू प्रार्थना कर रहा है? तेरे व्यक्तिगत जीवन की पवित्रता का स्तर क्या है? प्रियो, समय आने वाला है, समय आने वाला है। जैसे लिखा है ना, जैसे जैसे हम समझे कि दिन निकट है, हमें क्या करना है, हमें इस बात को समझना है। प्रभु के हाथों में पड़ना भयानक बात हो सकती है। प्रियो, एक मन फिराव में हमें आने की जरूरत है, प्रभु की करीबी में आने की जरूरत है। बत्तीस से चौंतीस के अंदर आप देखिए, उन पिछले दिनों को स्मरण करो जिनमें तुम ज्योति पाकर दुखों के बड़े संघर्ष में स्थिर रहे। कभी-कभी तो यूँ कि तुम निंदा और क्लेश सहते हुए तमाशा बने, और कभी यूँ कि तुम उनके सांझी हुए जिनकी दुर्दशा की जाती थी, क्योंकि तुम कैदियों के दुख में भी दुखी हुए और अपनी संपत्ति भी आनंद से लुटने दी, यह जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत्तम और सर्वदा ठहरने वाली संपत्ति है। हालेलुया। प्रभु का आत्मा कह रहा है, पीछे मुड़कर देखो तुम्हारी स्थिति क्या थी, मैंने तुमको कैसे चलाया।
कहां तक मैंने तुमको पहुंचाया। प्रियो, कई बार जब प्रभु हमें एक स्थान तक पहुंचाता है, पहुंचने के बाद में हम भूल जाते हैं, हमें लगता है कि हमारी ताकत से हम यहां पर पहुंचे हैं, और वही हमारा पराजय हो जाता है, वही हमारा पराजय हो जाता है। इसलिए यहां पे पवित्र आत्मा क्या कह रहा है? पीछे मुड़कर देखो, दुखों का संघर्ष तुम्हारे सामने था, लेकिन मैंने तुमको वहां पर स्थिर रखा, मैंने तुमको वहां से निकाला, अनुग्रह में मैंने तुमको पहुंचाया। तुम यहां पर पहुंचे नहीं हो, तुम पहुंचाए गए हो। तुम अपने बल पे नहीं खड़े हो, मैंने तुमको खड़ा किया है। और वो परमेश्वर कह रहा है, आने वाले दिनों में भी जब शत्रु तेरे खिलाफ खड़ा होगा, वे तुझ पर प्रबल नहीं होगा। मैं तुझे खड़ा करूंगा, स्थिरता के साथ में मैं तुझे आगे पहुंचाऊंगा। छत्तीसवां पद कह रहा है, धीरज धरना आवश्यक है ताकि परमेश्वर की इच्छा को पूरी करके प्रतिज्ञा का फल पाओ। प्रियो, परमेश्वर चाहता है धीरज के साथ में हमें बने रहना है, इंतजार करना है हमें। बहुत सारे लोग, जैसे मैंने पिछले दिनों में बताया था, निन्यानवे तक आते हैं, लास्ट मोमेंट में चूक जाते हैं और वो चूक बहुत महंगी पड़ जाती है। यहाँ लिखा है, अब बहुत ही थोड़ा समय रह गया है, आने वाला आएगा, देर न करेगा, पर मेरा धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा। यदि वह पीछे हट जाए तो मेरा मन उससे प्रसन्न न होगा, पर हम हटने वाले नहीं कि नाश हो जाए, पर विश्वास करने वाले हैं कि प्राणों को बचाए। हालेलुया। मैं अपनी बातों को यहां पर समाप्त करना चाहूंगा। आठ बातें मैंने यहां पर बोली, कैसे हम अनुग्रह की आत्मा का हम सम्मान कर सकते हैं। पहली चीज, उस मार्ग के बारे में हमारे अंदर एक स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए। दूसरा, हमारे लिए एक महायाजक है, उस चीज को हमें समझना है। तीसरा, हमें उसकी करीबी में आने के लिए, करीबी में जाने की एक लगन और एक इच्छा हमारे अंदर होना है। चौथा, उसके वायदों पर हमें पकड़ना है, क्योंकि वो वायदों को पूरा करने के लिए सच्चा परमेश्वर है। पांचवा, संगति में हमें बने रहना है, आराधना में हमें बने रहना है, एक दूसरे को प्रोत्साहित करते हुए हमें आगे बढ़ना है। छठी बात, जानबूझकर हमें पाप नहीं करना है, डेलिबरेटली हमें सिन नहीं करना है। सातवीं बात, प्रभु हमें कैसे लेकर आया, यदि हम उसको याद करें, याद करें। इज़राइलियों को कहा था, तुम्हारे बाल बच्चों से तुम चर्चा करते रहना। क्या चर्चा करना है? कि तुम्हारे बाप दादाओं को प्रभु ने कैसे चलाया था। That was a standing instruction. एक स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन था कि आपके घर में जब आप बैठते हैं तो कौन सी बातें करनी है, हम पहले क्या थे, हम पहले कौन थे, आपका अतीत क्या था, बताइए आपके बच्चों को। कैसे प्रभु ने आपको खड़ा किया, कैसे प्रभु ने आपको बढ़ाया, बताइए, ताकि वे उस पथ पर बने रहने पाए, उनको मालूम होने पाए हमारा पिताओं का परमेश्वर हमारा भी परमेश्वर है, वो पीढ़ियों का परमेश्वर बनकर रहेगा। और आठवीं और महत्वपूर्ण बात, हमें धीरज के साथ में हमें चलना है, हमें खोना नहीं है, हमें पाना है। हालेलुया। अपनी आंखों को बंद करें, प्रार्थना में जाएं, एक क्षण अपने आप को समर्पित करें। हालेलुया। धन्यवाद परमेश्वर पिता, धन्यवाद परमेश्वर पिता। हालेलुया। अनुग्रह का आत्मा जो हम पर हुआ है, हम उसका अपमान करने वाले न होने पा। हालेलुया। पवित्र आत्मा, आप हमारी सहायता कीजिए, आप हमारी मदद कीजिए पिता। Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah. परमेश्वर पिता, हम मिलकर अपने आप को आपके हाथों में समर्पित करते हैं और हम प्रार्थना करते प्रभु जी, आपके वचनों पर हम चल सके पिता। आपका पवित्र आत्मा हमारी सहायता करने पाए प्रभु जी। प्रभु, आपने जो अनुग्रह हम पर किया है, उस अनुग्रह की गहराइयों को समझने के लिए पिता, और उस अनुग्रह के आत्मा का सम्मान करते हुए प्रभु, एक एक दिन जीवन यात्रा में आगे बढ़ने के लिए आप हमारी मदद करना, सहायता करना। सौंपते हम अपने आप को, आदर भी हम आपको देते हैं, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। मैं चाहूंगा पापा आगे आएंगे और प्रार्थना और आशीर्वचन के साथ में इस सेशन को समाप्त करेंगे। पिछले में पापा की भी तबीयत खराब थी, प्रभु ने मदद किया और ठीक किया। प्रभु ने चाहा तो आ, दो दिन बाद वे केरल जाने वाले हैं। आप उनके लिए भी प्रार्थना करना। मैं चाहूंगा पापा आगे आएंगे और प्रार्थना और आशीर्वचन के साथ में सभा को समाप्त करेंगे।
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। स्तुति प्रशंसा तेरी ओ लॉर्ड। धन्यवाद प्रभु, तेरे नाम की धन्यवाद हो, तेरे नाम की धन्यवाद हो। हालेलुया, हालेलुया। अनुग्रह दयालु पिता परमेश्वर, आज का समय के लिए धन्यवाद तेरी श्री करते हैं। प्रभु, हर का दिन पुनरुत्थान की सामर्थ्य के साथ तेरी आराधना करने के लिए तो हम लोग इकट्ठा किया हुआ है। आइए तमाम लोगों के लिए धन्यवाद करते, हर एक को सहायता कर, हर एक को आशीष दे। परमेश्वर पिता तेरे वचन के अनुसार आगे बढ़ने के लिए मदद कर। अच्छी आराधना दिया, अच्छे गीत गाने के लिए अवसर दिया, तुमसे बातचीत किया, तमाम बातों के लिए धन्यवाद करते। तेरे वचन के अनुसार सिंहासन के निकट में पहुंचने वाला है, तेरे आगमन निकट तैयार हम सबको सहायता करे परमेश्वर। जिस इच्छा से तेरे चरणों सबको सहायता करे, हर एक की आवश्यकता पूरा कर, भले चंगा रहने के लिए मदद कर। परमेश्वर के आत्मा हर एक के रहने पाए, आने जाने मदद कर, तेरे अगुवाई में आगे चलने पाए। जितने बीमार रहे हर बीमारों के लिए प्रार्थना करते हैं, यीशु के नाम चंगाई मिलने पाए। तू चंगा करने वाला परमेश्वर, अपराध क्षमा करने वाले, बीमार चंगा करने वाले, हर रोग को दूर करने वाले जीवित है परमेश्वर। तू बल और सामर्थ्य देने वाला परमेश्वर, तेरी बल प्राप्त करके बढ़ने के हर एक को सहायता करे। तेरे हाथ में तमाम लोगों को सौंपता है, डूंगरपुर को सौंपता है, यहाँ हर एक को सौंपता है। शैतान की चंगुल से हर एक को बचा कर खुदावंदा यीशु के नाम चंगाई छुटकारा मिलने पाए, बंधन को तोड़ने पाए, शैतान को तोड़ने पाए, बल प्राप्त कर कर सहायता करे, हर एक के साथ रहे। प्रभु जी अगले हफ्ते हमको भी केरल तक जाना है, हमारे भी साथ रहे, वापस आने सबको संभालने पाए, हमारे भी साथ रहे प्रभु, तंदुरुस्त और बल मिलने पाए। तेरी महिमा में सब आगे बढ़े। कलीसिया को, डूंगरपुर को, इस जिले को तेरा हाथ सौंदा है, हर कलीसिया को सौंदा है। गांवों के अंदर जितने विश्वासी है हर एक को सौंदा, हर एक को संभालने पाए, शत्रु ने देख ना पाए। नया लोगों के ऊपर तो हाथ रख दे खुदावंद, जिस आवश्यकता के पूरा कर, सारे महिमा आदर को मिले। प्रार्थना से धन्यवाद यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। अब इस गाने कर पिता परमेश्वर का प्रेम, आत्मा का संगत सहभागिता तमाम पवित्र यीशु के आगमन तक हमेशा होती रहे। आमीन, आमीन, आमीन। बोलो प्रभु यीशु मसीह की, शीघ्र आने वाला यीशु मसीह की। प्रभु सबको आशीष दे। धन्यवाद। हमारे लिए प्रार्थना करना।
एक और बार आप सभी को धन्यवाद। आपस में मुलाकात करके ही जाइएगा। तीन चार पाँच मई महीने में जवानों के लिए एक यूथ कैंप नवाबपुर के अंदर हो रहा है। मैं ऑलरेडी बच्चों को बोला है, तो जो जवान जाना चाहते हैं अभी आप मीटिंग के बाद में मुझे कंफर्म नाम बताइए ताकि मैं आपका रजिस्ट्रेशन करवा सकूं। यहाँ पे नहीं है, सूरत के पास में नवापुर में हो रहा है। जवानों के लिए मई महीना तीन चार पाँच, तीन दिन का यूथ कैंप है। जो भी जाना चाहते हैं आप मुझसे मिलिएगा ताकि अपन उसके लिए प्लानिंग कर सके कैसे जाना है, क्या जाना है, ठीक है। और इस सप्ताह जो मीटिंग से उनकी सूचनाएं मैं आपको व्हाट्सएप पे डालूंगा, उसके हिसाब से आपको आना है। शुक्रवार की शाम को प्रार्थना सभाएं रहेगी, अन्य भी कुछ दिनों में सभाएं रहेगी, मैं उसका इन्फॉर्मेशन डालूंगा, तो उसको पढ़कर आपको उसके अनुसार प्रार्थना में जुड़ना है। प्रभु आपको आशीष दे। Thank you, God bless you.